नमस्कार दोस्तों, मुझे नहीं पता कि आज का ये वीडियो आपके exam में कितना काम आएगा, लेकिन किसी का जीवन बचाने में डेफिनेटली काम आ सकता है और जीवन से बड़ा कोई परीक्षा नहीं होती। तो यहाँ पर बेसिकली क्या हो रहा है कि हर रोज जो केसेस बढ़ते जा रहे हैं और आज एक नया रिकॉर्ड छुआ है, 4 लाख नया केस सामने आए हैं। तो जाहिर सी बात है कि जैसे जैसे केस बढ़ेंगे उसमें से कुछ ऐसी संख्या होगी जिनको ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ेगी, आईसीयू बेड्स की आवश्यकता पड़ेगी। लेकिन आपको पता है इस समय कितना ज्यादा शॉर्टेज है ऑक्सीजन को लेकर, कोशिश की जा रही है अलग-अलग देशों से मंगाने की, कोशिश की जा रही है कि देश में उसको मैन्युफैक्चर करने की, लेकिन स्टिल यहां पर आपको शॉर्टेजेस देखने को ही मिलेगा। तो यहां पर जरूरी क्या है कि हम कुछ ऐसे टेक्निक का इस्तेमाल करें जिसमें एक बताया जा रहा है Proning का टेक्निक, ठीक है, जिसको लेकर कई सारे डॉक्टर्स, इवन जो सरकार है उन्होंने भी गाइडलाइंस जारी किया है कि Proning का इस्तेमाल करना चाहिए। और आप एक एग्जाम्पल भी देख सकते हो, गोरखपुर के अंदर 82 साल की एक ऐसी महिला थी जिनका ऑक्सीजन लेवल 75 आ गया था। जी हाँ, 75 आ गया था। नॉर्मल कितना एटलीस्ट 94 से 99, 100 के बीच में होना चाहिए। तो यहां पर क्या है कि 75 आने के बाद उन्होंने इस पर्टिकुलर टेक्निक का इस्तेमाल किया जिसकी वजह से उनकी जान तो बची और जो ऑक्सीजन लेवल है वो ऑटोमेटिकली आपका 94 तक पहुंच गया। तो इस, ये जो टेक्निक है ये बहुत ज्यादा मददगार साबित हो सकती है। तो इसके बारे में मैं, मैं जस्ट चाहता था कि आपको इंफॉर्मेटिव एक वीडियो दे दूं ताकि यहां पर आप अपने तो, आपको तो बचाएं, लेकिन अगर किसी की मदद कर सकें तो डेफिनेटली इसको करिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं ऑन इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है यूपीएससी के एग्जाम्स आने वाले हैं, अगर आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो इस साल, अगले साल जब भी, तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए यहां पर सबसे पहले देख लेते हैं कि चल क्या रहा है। तो जैसा कि आपको पता होगा जो कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स हैं उनको अक्सर यहां पर जो मेन प्रॉब्लम आ रही है वो ब्रीथिंग की, सफरिंग की डिफिकल्टीज देखने को मिल रही हैं, मतलब ऑक्सीजन डेप्रिवेशन हो रहा है। तो जिस तरह का स्केर्स रिसोर्सेज है हमारे पास, इसके लिए जरूरी है कि जो होम रेमेडीज हो गए, थेरेपीज हो गए, उसका इस्तेमाल किया जाए, जिसमें ये जो Proning का पोजीशन है उसका बात बताया जा रहा है। देखिए यहां पर बेसिकली हमें सप्लीमेंट ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ती है। सप्लीमेंट का मतलब ये हुआ कि नॉर्मल जब हम ऑक्सीजन ले रहे हैं, हमारा शरीर जो है स्वस्थ है, तो ऑक्सीजन लेने के बाद ब्लड के माध्यम से वो जितने भी टिश्यूज हैं, सेल्स हैं, वहां तक आपका ऑक्सीजन पहुंच जाता है। हमारे ब्रेन को लेकर हर जगह ऑक्सीजन पहुंच जाता है। लेकिन प्रॉब्लम तब आती है जब कोविड हो जा रहा है, जब ऑक्सीजन की संख्या ज्यादा नहीं जा पा रही हमारे बॉडी के अंदर, जिसकी वजह से टिश्यूज में यहां पर ऑक्सीजन की कमी देखने को मिल रही है। हाइपोक्सिया आप, आपने सुना होगा, इस तरह का सिचुएशन देखने को मिल रहा है। इसकी वजह से ये पर्टिकुलर जो टेक्निक है बताया गया है कि बहुत ज्यादा अच्छा साबित हो सकता है। Ministry of health and family welfare ने भी यहां पर इसका रिकमेंडेशन दिया है। तो चलिए देखते हैं एग्जैक्टली है क्या, what is Proning. Basically आपको सिंपल क्या करना है कि किसी को भी अगर ऑक्सीजन की कमी हो रही है, प्रॉब्लम हो रहा है, उनका ऑक्सीजन लेवल 94 से नीचे चला गया, ध्यान रखना जब ऑक्सीजन लेवल 94 के नीचे चला गया है तभी ये वाला टेक्निक। हाँ, एक और चीज मैं आपको बता दूं कि ऑक्सीमीटर आजकल लोग काफी इस्तेमाल कर रहे हैं घर में, वही करना चाहिए। लेकिन ध्यान रखिएगा इसका सही ऑक्सीमीटर लीजिएगा, क्योंकि कई सारे ऐसे ऑक्सीमीटर आपको पता ही है इस समय कुछ ऐसे लोग होते हैं जिसमें भी इसके अंदर भी फायदा उठाएंगे, तो नकली टाइप के ऑक्सीमीटर, बेकार ऑक्सीमीटर मिल रहे हैं जिसको लेकर लोग पैनिक में आ जा रहे हैं। एक एग्जाम्पल मेरे ही काफी करीबी था, उसका ऑक्सीजन करीब उसमें 74 76 बता रहा था ऐसा, तो वो अचानक से हॉस्पिटल गया पैनिक होके और वहां पर पता चला नहीं सब कुछ नॉर्मल है। तो आपको सोच के ही वहां पर पैनिक अटैक आने लग जाएगा कि मेरा ऑक्सीजन इतना नीचे चला गया है। इसलिए मैं कह रहा हूं ऑक्सीमीटर सही तरीके का लीजिएगा। तो यहां पर बेसिकली आपको क्या करना है कि ऑक्सीजन की कमी हुई तो आपको सिंपली यहां पर उल्टा इस तरह से लेट जाना है। जो लेइंग पोजीशन है वो इस तरह से अपने आप को रखना है। जब आपका ऑक्सीजन लेवल 94 के नीचे चला जाए, इस तरह से अगर आप लेट जाओगे तो यहां पर जो ऑक्सीजन है, जो वेंटिलेशन है वो आपका इंप्रूव हो जाएगा, सांस लेने में और ज्यादा आसानी हो जाएगी। बेसिकली इसके अंदर बताया जाता है कि आपको कुछ पिलोज की आवश्यकता है। ये आप देख रहे हो ना, कुछ इस प्रकार से आपको एक पिलो यहां पर रखना है, एक इधर रखना है और एक इधर। तीन पिलो से भी काम चल जाएगा, चार पांच पिलो हो तो भी यहां पर ठीक है, लेकिन तीन पिलो बेसिकली एक पैर के नीचे, एक यहां पर आपके, अ, अ, स्टमक के जस्ट नीचे, और जो तीसरा पिलो है बेसिकली आई थिंक शायद थोड़ा सा पिक्चर में सही नहीं दिखा रहा है, लेकिन जो नेक है आपका, नेक पे यहां पर होना चाहिए, ठीक है। और बेसिकली आपका जो सर है वो थोड़ा सा नीचे आगे फ्र-, फ्रंट में होना चाहिए, इस साइड आगे थोड़ा सा, ठीक है। पिलो थोड़ा सा इधर यहां पर होना, होना चाहिए नेक के पास। तो इस तरह से बेसिकली अगर आप लेट जाते हो इस पोजीशन में तो यहां पर जो ऑक्सीजन लेवल है वो अपने आप धीरे धीरे इंप्रूव होने लग जाता है। लेकिन यहां पर आपको ध्यान रखना है कि कोई भी पोजीशन पे आप लेटे हो तो यहां पर 30 मिनट्स बताया जाता है कि मैक्सिमम यहां पर लेटना है। उसके बाद आप अपना पोजीशन चेंज कर सकते हो, फिर अगला 30 मिनट्स इस तरह से साइड में आप लेट सकते हैं, फिर यहां पर अगला 30 मिनट्स इस प्रकार से आप लेट सकते हो सिटिंग अप पोजीशन पे, फिर उसके बाद यहां पर आप वापस से साइड वाले पोजीशन पे होके और, अ, इस पोजीशन पे आ सकते हैं। बेसिकली यहां पर सिंपल यह है कि ये वाला जो पोसी-, पोजीशन मैंने आपको बताया इस तरह से, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। इसी पर्टिकुलर पोजीशन को कहा जाता है Proning. इसकी वजह से आपको काफी मदद मिल सकती है ऑक्सीजन के कमी से। इसका सिग्निफिकेंस क्या है? बेसिकली जो, जो हमारा लंग्स है उसमें जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एयर है, वॉल्यूम ऑफ एयर है, वो काफी हद तक इंक्रीज हो जाता है ये पर्टिकुलर पोजीशन पे आने पे। बेसिकली क्या है कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का जो एक्सचेंज है वो बढ़ जाएगा, वेंटिलेशन इंक्रीज हो जाता है और सांस लेने में आसानी हो जाती है। ये कुछ सिग्निफिकेंस बताया जाता है। पिछले कुछ वर्षों से अगर आप देखोगे तो कई सारे जो पेशेंट्स हैं related to acute respiratory distress syndrome, उनके लिए ये इस्तेमाल किया जाता है और काफी सिंपल और सेफ मेथड बताया जाता है। मेड-, मेडिकली ये एक्सेप्टेड है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहां तक हमने समझ लिया, लेकिन कुछ कॉशंस रखना है। मैं यहां पर एक चीज बता दूं आपको कि कोई भी जो पोजीशन आप रख रहे हो, Proning का पोजीशन, आपको खाना खाने के बाद, कोई भी मील लेने के बाद उसके एक घंटे के बाद ही उस पोजीशन, पोजीशन पर आना है, ठीक है। तो ये एक तो कॉशन आपको रखना है। दूसरा यहां पर आपको ध्यान रखिएगा, आपको डिस्कम्फर्ट नहीं होना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं है कि कोई, कोई, कोई आपको तकलीफ में एकदम जबरदस्ती का आपको उसी पोजीशन पे रहना पड़ेगा। आप जैसा कंफर्टेबल हो उस टाइप से आप अपने आप को थोड़ा चेंज कर सकते हैं। बताया जाता है कि मैक्सिमम आप एक दिन के अंदर अलग-अलग साइकिल्स, मतलब 30 मिनट्स किया, 5-10 मिनट का रेस्ट लिया, फिर यहां पर कर लिया, 16 घंटे, 16 घंटे आप दिन में जो है अलग-अलग साइकिल में, अ, काफी अच्छे से Proning के पोजीशन में आ सकते हैं। आपका जो पिलो वगैरह है उसको भी एडजस्ट किया जा सकता है प्रेशर वगैरह को हैंडल करने में। तो ये, ये एक सरल और सही उपाय है आज के डेट में जब ऑक्सीजन की इतनी बड़ी प्रॉब्लम चल रही है। आई होप कि ये जो वीडियो है वो आपको कुछ हद तक हेल्प किया होगा यहाँ पर, और आशा करता हूं कि आप कहीं ना कहीं किसी की भी अगर मदद करने का समय आया तो इसका जरूर इस्तेमाल करेंगे। जाने से पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं, elephantiasis is caused by which worm? यहां पर किसके द्वारा ये जो पर्टिकुलर डिजीज है वो आपका कॉज होता है? इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टा पे तो आपको मिलेगा ही। अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.